पेशे श्री गंगा नगर हनमान गट जिली की टॉप 10 खबरी प्रमाई तक बंद कर दो इस मामले को लेकर उपखंड अधिकारी उमेश सिंह रत्रों ने आज वियापारियों के साथ मिटिंग की श्री गंगा नगर जिलाच किस साले में सुवार को तीन मृत को सहित 6 लोगों की सैंपल कोरोना जांच के लिए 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 गए है मिर्तकों में श्री विजे नगर से रेफर की गई बालिका का शव भी शामिल है PMO डॉक्टर केस कामरा ने बताए कि कल श्री विजे नगर BCM में उन्हें 14 वर्षिय बालिका का शव रेफर किया था इस बालिका को दो माह से तेज बुखार था कली लाज के दोरान बालिका की मृत्यू के बाद उसका शव सेंपलिंग के लिए यहां भीजा गया था आज बालिका के शव के अलावा कल के घटना क्रम में मारे गए BSF के दो जवानों के सेंपल भी लिए गए हैं इसके अतरिक्त आज तीन और लोगों के सेंपल जौंच के लिए भेजे गए हैं श्रेगंगनगर में लोगडाउन 3 शुरू होने के साथ ही शहर में शराब की दुकाने भी खुलने लगी हैं सुबह 10 बजे ठेकों की खुलते ही लोगों की भीड वहां जुट गई 44 दिन से ठेके खुलने का इंतिजार कर रहे मदरा आदी के तलबगारों ने शराब की दुकाने खुलने की सूचना मिलते ही वहां पहुँचना शुरू कर दिया इस वरां सोशल डिस्रेंसिंग का भी ध्यान नहीं रखा गया पदंपुर में लगभग देड़ महिने बाद यहां बाजार में सभी तरहां के प्रतिस्ठान खुल गए लेकिन बाजारों में पहले जैसी रौनक नहीं दिखाई दी सुमवार को ग्रीन जोन में कस्पे की मुख्य बाजार खुले पुलिस ने कल ही व्यापारियों की बैठेक लेकर दुपाहिया और चुपाहिया वाहनों को मुख्य बाजार में प्रिवेशन करने की चितावनी दी थी गसिंगपुर कस्पे में सोमवार को पहले दिन खुले बाजार में भारी भीड जमा हो जाने की कारण और विवस्थाओं का बोल बला रहा एक तरफ सोशल डिस्टेंसिंग की धज्या उड़ी वहीं बहुत से लोग बिना मास्ट की बाजार भी पहुँचे कस्पे का बाजार खुलते ही हेड कॉंस्टे बसीता राम और नगरपालिका की अधिशासी अधिकारी गुपाल कृष्ण शर्मा बाजार की वेवस्थाएं दुरुस्त करने पहुँचे श्रीगंगर नईधान मंडी में सोहार को चोथे दिन भी सरकारी गहुँ के उठाव का काम का चलता रहा भारते-खाते-निगम की खरीद की गई गहुँ के कटो के उठाव तक मंडी में जिन्सों की आवक पर रोक लगी हुई है क्रिशी उपज मंडी समिती सची उलाजपत खुराना ने बताए कि कल शाम तर करीब 90,000 कट्टों का उठाव हो गया था आज सुबै तक 70,000 कट्टे बाकी थे वेश्विक महारी बन चुके कोरोना वाइरस का भाय मरने के बाद भी पीछा नहीं छोड़ा आ है हिंदु मुल्क कोट थाना शेतर में रविवार को गोली प्रकरण में मृतक हवलदार और प्लाटून कमांडर का सोमवार को भी पोस्माटम नहीं हुआ बिकानेर से सेंपल की रिपोर्ट आने के बाद जिलाजपत की साले प्रशासन आगामी कारवाही करेगा प्यमर डॉक्टर केस कामरा ने बताया कि मृतक बियसेफ हवलदार शिवचंद राम और प्लाटून कमांडर रविन्र पाल सिंग के शव दोपहर बाद जिलाजपत की साले की मोर्शरी में रखवाए गए पोस्माटम करने से पहले इनकी जांच के गई इनकी कुरोना जांच के लिए सैंपल लेकर बिगा निर भीज़े गई हैं सोमा शाम तक इनकी रिपोर्ट आएगी और इसके बाद ही आगामी कारवाही की जाएगी हनवान का टाउन पुलिस ने सोमा शुपए बड़ी कारवाही करते हुए नो क्विंटल डोडा पोस्ट बरामत किया डोडा पोस्ट सहित दो आरोपियों को भी पकड़ा गया है आरोपिय डोडा पोस्ट को तरभूजों के नीचे छिपा कर ला रहे थे उनसे पूस्टाच किये जा रही है टाउन थाना परभारी नंदराम भादू ने बताए कि मुखमिर से मिली सुचना के आधार पर पुलिस ने आस तुपे मेगा हाई वेपन नाका बंदी की आते हैं यहां से सभी मजदूरों को अलग-अलग रूर पर बसे चला कर घर तक पहुंचाया जाएगा सभी के स्क्रिनिंग करवाई जा रही है लोगडाउन में विभी ने जिलो सिफ़से पंजाब जाने वाले साध्वाली कैम्प में ठहराए गए मजदूरों और प्रवासियों को आज बड़ी राहत में लिए है पंजाब सरकार ने इन लोगों को अपनी सीमा में आने पर रोक लगा दी थी इस मामने में जिलापिल शासर ने पंजाब की अधिकारियों से बात चीत करके मजदूरों को बस के जरिये पंजाब बॉर्डर कलर खेडा में बने कैम तक पहुँचा दिया है उपखन अधिकारी उमेज सिंग रतनुन ने बताया कि साध्वाली बॉर्डर पर कैम्प में 182 मजदूरों को आश्रे दिया गया था श्रे गंगानगर में मौडिफाइड लॉकडाउन 3 के तहट ग्रीन जोन में 50% सवारियों के साथ रोडवेज बसो की संचालन की भी अनुमती दी गई है इसके बावजूद गंगानगर डीपो से आज बसो का संचालन नहीं किया गया हलांकि राजे सरकार के आदेश अनुसार 50% करमचारियों को तो बुला लिया गया था लेकिन बसो को ओन रूट करने के लिए दोबह तक जिला पुशासन के निर्देश का इंतिजार किया जो रहा था गंगानगर आगार की महाप्रबंधक मनुझ बंसर ने बताया कि सरकार की गाइडलाइन के अनुसार आज से 50% करमचारियों के साथ विभिन रूट के लिए बसे भी तयार रखी गई है सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SPT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर